Hello friends, I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं आपकी दोस्त Dr Khushboo Tandon आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ मेरे YouTube channel Dr Khushboo's Vital Care में। आज हम बात करेंगे digestive system यानी पाचन तंत्र के बारे में और किन बातों का ध्यान रखकर हम अपने digestive system को अच्छा रख सकते हैं। So let's begin with today's session. दोस्तों, हमारी बॉडी में बहुत सी बीमारियों का जड़ हमारा स्टमक है। अगर digestive system सही तरह से काम नहीं करता तो आपको कॉन्स्टिपेशन, डायरिया, वॉमिटिंग, गैस और वेट गेन जैसी कई तरह की बीमारियां घेर लेती हैं। इतना ही नहीं, स्टमक फूड में प्रेजेंट न्यूट्रिएंट्स बॉडी तक पहुंचाता है और अगर वो सही तरह से काम नहीं करता तो हेल्दी फूड खाने के बाद भी बॉडी को सही तरह से न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाते। इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि digestive system को हमेशा हेल्दी रखा जाए। digestive system हमारे लाइफस्टाइल और ईटिंग हैबिट्स पर काफ़ी हद तक डिपेंड करता है, इसलिए अगर उसमें थोड़े चेंजेस किए जाएं तो digestive system हमेशा के लिए हेल्दी रखा जा सकता है। फ्रेंड्स, लेट्स सी ऐसे कौन से फूड्स हैं जिनको कंज्यूम करके स्टमक में गुड बैक्टीरिया बढ़ाया जा सकता है। So first point is high fat food को कम कंज्यूम करें। High fat food digestive process को स्लो कर देते हैं, ड्यू टू विच कॉन्स्टिपेशन होने के चांसेस काफ़ी हद तक बढ़ जाते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपको फैट्स बिल्कुल कंज्यूम नहीं करना चाहिए। गुड फैट बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है, आप उसे हाई फाइबर फूड के साथ ले सकते हैं। सेकेंड पॉइंट इज़ फाइबर। अगर आप ऐसे फूड आइटम्स खाते हैं जिनमें फाइबर ज़्यादा हो तो इससे digestive system पर पॉजिटिव इफेक्ट पड़ता है। ये digestive system को तो बेहतर तरीके से काम करने के लिए प्रेरित करता है, साथ ही स्टमक की कई प्रॉब्लम्स जैसे कॉन्स्टिपेशन, पाइल्स जैसी बीमारियों से भी बचाता है। इसलिए अपनी डाइट में हाई फाइबर फूड जैसे साबुत अनाज, फल, सब्जियां और फलियों को ज़रूर शामिल करें। ये आसानी से डाइजेस्ट हो जाता है और इंटेस्टाइन्स को ज़्यादा एक्टिव भी रखता है। फैटी फूड्स और प्रोसेस्ड फूड से दूर रहें। ये कॉन्स्टिपेशन और अन्य डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स को जन्म देती हैं। इनकी जगह फाइबर रिच फूड्स को अपनी डाइट में इंक्लूड करें। वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, सीरियल्स और नट्स में प्रेजेंट फाइबर्स आपकी इंटेस्टाइन्स को ठीक तरह से काम करने में हेल्प करते हैं। थर्ड पॉइंट इज प्रोबायोटिक्स को डाइट में इंक्लूड करें। प्रोबायोटिक्स रियल में गुड बैक्टीरियाज हैं जिनकी बॉडी को बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। ये digestive system में नेचुरली प्रेजेंट हेल्दी बैक्टीरिया के समान है। प्रोबायोटिक्स को कंज्यूम करने का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि वो एक अनहेल्दी डाइट, एंटीबायोटिक मेडिसिन्स और स्ट्रेस के इफेक्ट से लड़के बॉडी को हेल्दी रखने में हेल्प करते हैं। प्रोबायोटिक्स न्यूट्रिएंट्स के एब्जॉर्प्शन को बढ़ाते हैं, लैक्टोज को ब्रेक करने में हेल्प करते हैं और आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करते हैं। Fourth point is drink plenty of water. Body के लिए पानी किसी अमृत से कम नहीं है। सफिशिएंट क्वांटिटी में पानी पीने से digestive system पर पॉजिटिव इफेक्ट पड़ता है।
अगर बॉडी में पानी की कमी हो तो इससे digestive system अपना काम सही तरह से नहीं कर पाता और मोस्टली कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम होती है। इससे स्टमक में गुड बैक्टीरिया को भी हार्म पहुंचता है। पानी पीने के कई बेनिफिट्स हैं। इससे हम अपनी बॉडी में प्रेजेंट टॉक्सिक सब्सटेंसेस को बाहर निकालते हैं, साथ ही अपनी इंटेस्टाइन्स को भी हेल्दी रखते हैं। अगर आप फाइबर ज़्यादा क्वांटिटी में लेते हैं और इसके साथ सफिशिएंट पानी नहीं पी पाते तो आपकी इंटेस्टाइन्स को नुकसान हो सकता है। सो आपको ध्यान रखना है कि मिनिमम तीन लीटर पानी आपको रोज़ पीना है। दोस्तों, अब मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगी जिनसे आपको हमेशा दूर रहना चाहिए। बुरी आदतों जैसे कि स्मोकिंग एंड ड्रिंकिंग, ज़्यादा कैफीन एंड अल्कोहल को कंज्यूम ना करें। बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ना लें। स्ट्रेस को कंट्रोल करने के लिए ऐसी एक्टिविटीज़ करें जो आपको अंदर से खुशी देती हों। रेगुलरली वर्कआउट्स करें। वर्कआउट्स ना सिर्फ digestive system बल्कि पूरी बॉडी के लिए अच्छा है। दोस्तों, अगर हमें अच्छी हेल्थ चाहिए तो हमें भूख से कम खाना खाना चाहिए। ऐसा क्यों है, ये चलिए जानते हैं। इंटेस्टाइन्स हमारे digestive system के वाइटल ऑर्गन्स हैं। बड़ी और छोटी दोनों इंटेस्टाइन्स हमारे डाइजेशन प्रोसेस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। हम जो खाते हैं, इंटेस्टाइन्स उनसे हेल्दी और न्यूट्रिशियस चीज़ें निकालती हैं और हमारे बॉडी से टॉक्सिक सब्सटेंस बाहर करती हैं। इनको सही तरीके से काम करने के लिए इन्हें हेल्दी रखना चाहिए, नहीं तो खाना डाइजेस्ट होने में प्रॉब्लम हो सकती है और स्टमक रिलेटेड डिजीज़ होने का खतरा बढ़ जाता है। अपनी भूख से ज़्यादा खाने से कई तरह की हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। ज़्यादा खाने से ना केवल वेट बढ़ता है, साथ ही इससे हमारी इंटेस्टाइन्स की एक्टिविटी कम हो जाती है, क्योंकि ज़्यादा खाने को डाइजेस्ट करने में इंटेस्टाइन्स को ज़्यादा एफर्ट करना पड़ता है। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो लीन मीट खाएं, इससे इंटेस्टाइन्स की एक्टिविटीज़ फिट होती हैं। लीन मीट से खाना इजीली डाइजेस्ट हो जाता है और इंटेस्टाइन्स अच्छे से काम करती हैं। इसमें न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करते हैं। लीन मीट जैसे कि आप फिश को कंज्यूम कर सकते हैं। इसमें प्रोटीन होता है जो डाइजेशन प्रोसेस को फिट करने के साथ प्रोटीन की कमी को भी पूरा करता है। Next point is red meat से बचें। रेड मीट को ज़्यादा ना खाएं, इससे डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स होती हैं, साथ ही ये इंटेस्टाइन्स को भी नुकसान पहुंचाता है। रेड मीट में फ़ैट की क्वांटिटी ज़्यादा होती है जिससे शरीर का वज़न बढ़ सकता है। इसके अलावा इसमें पाए जाने वाला कोलेस्ट्रॉल इंटेस्टाइन्स पर बुरा प्रभाव डालता है। डाइजेशन के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले फूड आइटम्स में अदरक is very important. Ginger improves digestion process और ये सूजन और सीने में जलन रोकता है। खाना खाने के बाद अदरक और नींबू की कुछ बूंदों के मिक्सचर का एक घूंट आपको कई परेशानियों से दूर रख सकता है। दोस्तों, पपीते की गिनती डायरिया और स्टमक की अन्य समस्याओं का इलाज करने वाले फलों में होती है। इसे खाने से डाइजेशन, खट्टी डकार और कब्ज में आराम मिलता है। पपीता खाने से digestive system अच्छा रहता है। केला एक ऐसा फल है जो जल्दी पच जाता है और इंस्टेंट एनर्जी देता है। पपीते की तरह इसमें भी पैक्टिन होता है जो डाइजेशन में हेल्प करता है।
बाहर का खाना और फास्ट फूड आजकल लाइफस्टाइल में शामिल हो चुके हैं, जो हमारे digestive system पर बुरा प्रभाव डालते हैं। जितना हो सके उतना आप फास्ट फूड से बचें। दोस्तों, मेरा पर्पज़ यही है कि आप अपनी हेल्थ के लिए और ज़्यादा अवेयर हो जाएं और एक हेल्दी एंड हैप्पी लाइफस्टाइल जिएं। मैं इसी तरह से हेल्थ रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपके लिए लाती रहूँगी। अगर आपकी कोई क्वेरीज़ हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। मैं आपको आपकी क्वेरीज़ का आंसर देने की पूरी कोशिश करूँगी। आई होप मेरा वीडियो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। फिर मिलेंगे हेल्थ से रिलेटेड किसी और इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you for watching this video.